Hello दोस्तों, आज मैं आपको कुछ ऐसे आविष्कारों के बारे में बताऊंगा जो भारत के द्वारा किए गए थे लेकिन उनको भारत से छीन लिया गया। सो इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि ये वीडियो आपको बहुत ही नॉलेज देने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत एक समय में पूरी दुनिया का गुरु रहा है। भारत के बिना ना तो धर्म की कल्पना की जा सकती है और ना ही विज्ञान की। MAHABHARAT और रामायण जैसे ग्रंथ ही अपने आप में ही सारी विज्ञान को समेटे हुए हैं। हमारे भारतीय ऋषि मुनियों ने ऐसी खोजें और जानकारियाँ दी हैं जिनके कारण से ही आज विज्ञान का अस्तित्व है। थॉमस एडिसन ने भी अपनी किताब में यह लिखा है कि वह बिजली का आविष्कार भी ऋषि अगस्त्य द्वारा लिखे गए ग्रंथ अगस्त्य संहिता को पढ़ने के बाद ही वो कर पाए थे। भारत में किए गए ज़्यादातर आविष्कार या तो भुला दिए गए हैं और या उनका पेटेंट विदेशियों ने अपने नाम करवा लिया है। आज मैं आपको 5 ऐसे आविष्कारों के बारे में बताने वाला हूं जिनका असल में आविष्कार भारत में हुआ था। पहला आविष्कार जिसका नाम है बटन। हालांकि मोटे तौर पर देखा जाए तो बटन एक मामूली सी चीज़ है, लेकिन इसका महत्व क्या है वह आप सब लोगों को पता है। सबसे खास बात यह है कि प्राचीन काल से लेकर आज तक बटन में कोई ज़्यादा बदलाव नहीं आए हैं। शर्ट के बटन का आविष्कार सबसे पहले भारत में हुआ था। इसका सबसे पहले प्रमाण मोहनजोदड़ो की खुदाई से प्राप्त हुआ था। इन खुदाइयों में बड़ी मात्रा में वस्त्र मिले थे जिनमें बटन लगे हुए थे। दूसरी चीज़ जिसका आविष्कार भारत में हुआ था उसका नाम है पहिया। MAHABHARAT के युद्ध में रथों के उपयोग का वर्णन किया गया है और बगैर पहिए के रथ चल ही नहीं सकता। इससे सिद्ध होता है कि पहिए का आविष्कार सबसे पहले भारत में हुआ था। पहिए का आविष्कार मानव विज्ञान के इतिहास में सबसे बड़ी उपलब्धि थी। पहिए के आविष्कार के बाद ही साइकिल से लेकर कार तक का सफ़र पूरा हुआ। इससे मानव को गति मिली है और गति से मानव के जीवन में परिवर्तन आया है। हमारे पश्चिमी विद्वान पहिए के आविष्कार का श्रेय इराक को देते हैं, जबकि इराक में रेतीले मैदान हैं और वहाँ के लोग 19वीं सदी तक रेगिस्तान में ऊंट की सवारी करते थे। MAHABHARAT के अलावा भी आज से 2000 से 3000 साल पहले विश्व के सबसे प्राचीन सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेषों से प्राप्त खिलौना हाथी गाड़ी भारत के राष्ट्रीय संग्रहालय में परिणाम स्वरूप रखी हुई है। सिर्फ यह हाथी गाड़ी ही परिमाणित करती है कि विश्व में पहिए का आविष्कार इराक में नहीं बल्कि भारत में किया गया था। शल्य चिकित्सा।
यानी कि प्लास्टिक सर्जरी। प्लास्टिक सर्जरी के आविष्कार के बाद दुनिया में क्रांति सी आ गई है। पश्चिम के लोगों के अनुसार प्लास्टिक सर्जरी आधुनिक विज्ञान की देन है। भारत में सुश्रुत को पहला शल्य चिकित्सक माना जाता है। आज से करीब 3000 साल पहले सुश्रुत ने युद्ध या प्राकृतिक विपदाओं में जिन मानव के अंग कट जाते थे उन्हें ठीक करने का काम सुश्रुत ही करते थे। सुश्रुत ने अपने समय के स्वास्थ्य वैज्ञानिकों के साथ परसों, मोतियाबिंद, कृत्रिम अंग लगाना, पथरी का इलाज और प्लास्टिक सर्जरी जैसे कई तरह की जटिल शल्य चिकित्सा के सिद्धांत प्रतिपादित किए थे। अस्त्र शस्त्र, धनुष, बाण, भाला या तलवार आदि का आविष्कार तो भारत में ही हुआ है। इसके अतिरिक्त वेद और पुराणों में अग्निशस्त्र, ब्रह्मास्त्र जैसे शस्त्रों का भी जिक्र किया गया है। आधुनिक काल में परमाणु बम के जनक जय रॉबर्ट ओपेनहाइमर ने MAHABHARAT का अध्ययन किया था। उन्होंने MAHABHARAT में बताए गए संधारक अस्त्रों पर शोध किया। रॉबर्ट के नेतृत्व में 1939 से 1945 के बीच वैज्ञानिकों की टीम ने यह कार्य किया और 16 जुलाई 1945 को पहला परमाणु परीक्षण किया गया। परमाणु सिद्धांत शास्त्र के जनक जॉन बोतल को माना जाता है, लेकिन उनसे भी 2500 वर्ष पूर्व ऋषि कणाद ने वेदों में लिखे सूत्रों के आधार पर परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। भारतीय इतिहास में ऋषि कणाद को परमाणु शास्त्र का जनक माना जाता है। आचार्य कणाद ने बताया था कि द्रव्य के परमाणु होते हैं। इतिहासकार TN कोले बुरक ने अपनी किताब में लिखा है कि अणुशास्त्र में आचार्य कणाद यूरोपीय वैज्ञानिकों की तुलना में अधिक ज्ञान रखते थे। आखिरी चीज जिसका आविष्कार भारत में हुआ था उसका नाम है विमान। इतिहास और स्कूल की किताबों में पढ़ाया जाता है कि विमान का आविष्कार राइट ब्रदर्स ने किया था, लेकिन यह सच्चाई नहीं है, यह बिल्कुल गलत है। ऐसा कहना तो ठीक है कि आज के आधुनिक विमान की शुरुआत राइट ब्रदर्स ने 1903 में की थी, लेकिन उनसे 1000 वर्ष पहले महर्षि भारद्वाज ने विमान शास्त्र लिखा था, जिसमें हवाई जहाज बनाने की तकनीक का वर्णन किया गया था। महर्षि भारद्वाज द्वारा लिखित विमान शास्त्र में एक उड़ने वाले यंत्र यानी विमानों का वर्णन किया गया था तथा हवाई युद्ध के नियम व प्रकार भी बताए गए थे। उन्होंने विस्तार से लिखा है कि बोधा एक ऐसा विमान था जो अदृश्य हो सकता था और दुश्मन के विमान को नष्ट कर सकता था। जलद रूप एक ऐसा विमान था जो देखने में बादल की भांति दिखता था। रामायण में भी पुष्पक विमान का जिक्र मिलता है, जिसमें बैठकर रावण सीता जी को हर कर ले गया था। दोस्तों, निश्चित ही आपको भी भारत के द्वारा किए गए इन महान आविष्कारों को जानकर गर्व महसूस हो रहा होगा। आप इन आविष्कारों के बारे में क्या सोचते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन का तो दबा ही देना। जय हिंद, जय भारत।